दीदी जो है जस्ट अभी सुबह उठ के ही आए हैं। और नमस्ते। क्या बोले? दाव पैरी। अच्छा, मतलब सुबह उठने के बाद जो हाँ गुड मॉर्निंग होता है उसको दाव पैरी बोलते हैं। जो उरांव ट्राइब होते हैं उनके माथे में होता है और हाथ में और पैर में, मतलब गोदना इस तरह से गोदवाते हैं।
वीडियो कमाल दे।
अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ?
आप क्यों वीडियो बना रहे हैं?
तो मैं आप लोग को बहुत ही एक खूबसूरत सा घर दिखाने वाला हूँ। दोस्तों ये देख सकते हो कि जो बैल सब हैं उनको चराने के लिए जा रहे हैं। आप लोग को ना tribal किचन दिखाने वाला हूँ, जो गांव का किचन क्या होता है, वो किस तरह से होता है। तो यहाँ शादी हो रहा था तो ये पूरा हड़िया सब बना हुआ है देखो। और जो tribal क्षेत्र होते हैं वहाँ जब तक हड़िया नहीं होता है तब तक शादी नहीं होता है। दोस्तों आप सभी को मेरा छत्तीसगढ़िया जोहार। आप देख रहे हैं Chhattisgarh Village Life और मैं Vaibhav Rajput हमेशा की तरह स्वागत करता हूं आज के नए ब्लॉग्स में। दोस्तों आज का वीडियो बड़ा ही कमाल का होने वाला है, क्योंकि आज हम लोग जो महान Oraon Tribal हैं उनका रहन सहन, खान पान और उनका बोली भाषा, वे किस तरह से रहते हैं और उनका जीवन यापन किस तरह से चलता है, वो सब आज के वीडियो में आपको दिखाने वाले हैं। और जो उरांव समाज होते हैं वे कितना, क्या बोलना चाहिए, सबसे ऊपर आते हैं। मतलब कहने का मतलब कि पढ़ाई लिखाई उनका सबसे अव्वल होता है, नौकरी चाकरी में वे बहुत ज़्यादा में मतलब है ये बोल सकते हो। और ये काम धाम में भी बहुत ज़्यादा करते हैं। आ, मतलब इनका ना एक अलग ही स्वैग है, ऐसा बोल सकते हो। तो वो सब आज का वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पर आप लोग देख सकते हो कि इस तरह से जो बैल हैं उनको साइड में बांधा गया है चारा देने के लिए। और ये यहाँ के देखो जो Oraon Tribal के घर हैं और इन्हें क्या है ना कि काली मिट्टी के साथ लिपाई किया गया है। और अक्सर एक ही देखा जाता है कि जो Oraon Tribal होते हैं ना, क्या बोलते हैं, काली मिट्टी से पूरा घर को लिपाई करते हैं। ये देख सकते हो दोस्तों। आगे बढ़ते हैं और घर सब देखिए, यहाँ के लोग देखिए। अभी जो है कि इन लोग ना घर का जो आंगन है वो सबको लिपाई पुताई करके अभी सब्जी सब काटना शुरू कर दें। दीदी नमस्ते। दीदी कटहल सब्जी बन रहा है। अच्छा
सब्जी तो नहीं है बाबू, सब्जी तो नहीं है, ले का करही।
आ? अच्छा, तो अभी दोस्तों कटहल का सीज़न है तो बस यही सब्जी बन रहा है। और ये देखिए इनका ये घर है इस तरह से, और गोबर से जो लीपे हैं भाई आंगन को, कितना मस्त लग रहा है देखो। आंटी नमस्ते। और आंटी को देखो, इनके हाथ में गोदना सब दिख रहा है पूरा।
अभी का पहले कर आदमी इसने गोदना करत रही।
अच्छा, पहले के आदमी ना।
हाँ,
मतलब शादी से पहले गोदवा ले रहा।
हाँ हाँ
अच्छा, तो देखिए दोस्तों जो है जो उरांव ट्राइब होते हैं उनके माथे में होता है और हाथ में और पैर में, मतलब गोदना इस तरह से गोदवाते हैं जो पहले के लोग होते थे। अब धीरे धीरे तो ये सब बंद करते जा रहे हैं आजकल के आधुनिक वाले।
हाँ हाँ।
बैल सबको ही देख के पागल हो जा रहा। इतने बड़े बड़े हाइट के हमारे सरगुजा में बिल्कुल नहीं होते, एकदम छोटे छोटे साइज के होते हैं। ये देखो बैठ के आराम से अभी जुगाली कर रहे हैं, चारा सब दिए हुए हैं। तो हम लोग अब आगे बढ़ते हैं। ये सब बस्ती मोहल्ला दिख रहा है और ये जो है बैल, मतलब बैल रखने के लिए होता है। और अभी दीदी जो है गोबर सब फेंक रही हैं। और इस तरह से दोस्तों जो धुआं उठता दिखता है, मतलब वहाँ खाना बन रहा है और कितना मस्त लगता है पता। और चलो अब आगे बढ़ते हैं। और जैसा कि आप लोग देख रहे हो कि यहाँ जो लकड़ी का यूज़ है वो बांस का घेरावा किए हैं, मतलब इनको इन लोग थोड़ा समझदार हैं ये बोल सकते हो। और ये सब इधर जो बच्चे है वो इस तरह से झाड़ू सब लगा रही है। कुछ भाई लोग हैं, देखो सुबह सुबह बस आराम से बैठ के कुछ बातें कर रहे हैं। और, और भाई लोग कैसे हो? ठीक है सर। ये क्या बोलते हो आप लोग साइड?
गोरहा।
गोरहा बोलते हो इसका नाम? अच्छा, हाँ
कुड़ुख भाषा से कुड़ुख भाषा से गोरहा।
कुड़ुक भाषा से गोरहा।
बाकी ऐसे गुलेल या गुलटा।
हाँ गुलेल तो अपने यहाँ भी बोलते हैं। और जैसे कुड़ुक भाषा जो बोलते हो किस तरह से बोलते हो? मतलब एक दूसरे से बात करो ना, मतलब कैसे हो या क्या कर रहे हो बोल के।
मैं आपको बोलूँ नींदर के वीडियो कम आल दे।
हाँ एक बार बोलो।
नींदर के वीडियो कम आल दे।
अच्छा, इसका मतलब क्या हुआ?
आप क्यों वीडियो बना रहे हैं?
अच्छा, आप क्यों वीडियो बना रहे हैं? मतलब मैं यूट्यूब के लिए वीडियो बना रहा हूँ, अगर बोले तो कैसे बोलेंगे इसे?
यूट्यूब के वीडियो कमा दे। यूट्यूब की वीडियो को बनाने के लिए वो खुद के लिए खुद के लिए
अच्छा, मतलब खुद के लिए। अच्छा, और जैसे एक दूसरे से बात करो तो कुछ कुछ जैसे नॉर्मली बात करो ना। हाँ
बेचारा होले माकाले।
<laughs> क्या बोला कि गुचा हरो एमा कौन, मतलब इसका क्या होता है?
ये आठ तो नहाने जाएंगे।
अच्छा, मैं मतलब नहाने जाऊंगा बोल के। जो भाई लोग हैं उन लोग अभी रात भर शादी नाचे हैं तो, और सुबह सुबह भी यहाँ आके बैठे हैं। हम लोग थोड़ा लेट हो गए और बाकी चलो अभी आगे बढ़ते हैं। ये सब देख सकते हो जो भाई लोग हैं मस्त अभी बच्चे को पढ़ा के बाहर निकले हैं। और चलिए आगे बढ़ते हैं। और जो गांव का सबसे बड़ा चीज़ है दोस्तों साइकिल। अब धीरे धीरे क्या है कि लोग बाइक में उतरते जा रहे हैं, नहीं तो गांव में अधिकतर साइकिल में ही घूमते हैं लोग। तो बता रहे हैं कि यहाँ शादी सब भी हो रहा था। आ, क्या बोलना चाहिए, ये पूरा बॉक्स सब लगा हुआ है। और यहाँ दोस्तों ये मड़वा सब है और जस्ट अभी ये लिपाई सब कर रहे हैं। ये जो दीदी है अभी मस्त गोबर से लिप रही है। इस तरह से देखिए मस्त। आ, सिर्फ गोबर है कि काली मिट्टी भी है?
गोबर ही है।
अच्छा, गोबर बस है ना।
हम्म।
और हम्म, हम्म। दोस्तों जो कच्चा का घर होता है उसको काफ़ी मेंटेन करना पड़ता है इस तरह से लिपाई सब करने के लिए। और दोस्तों यहाँ शादी हो रहा था तो ये पूरा हड़िया सब बना हुआ है देखो। और जो ट्राइबल क्षेत्र होते हैं वहाँ जब तक हड़िया नहीं होता है तब तक शादी नहीं होता है, मतलब हड़िया दारू बिना शादी नहीं होता है, ऐसा बोल सकते हो। और काफ़ी लोग पी पी के आराम से मस्त। और दूसरा चीज़ दोस्तों की ये देख रहे हो आप लोग, दीवार पे कुछ चित्र बना हुआ है। और ये ना क्या बोलते हैं, जब शादी होता है तब इस तरह से बनाया जाता है। देखो ना काफ़ी मस्त सा जो लड़का और लड़की है इस तरह से फ़ोटो बनाया गया है। उधर बाजा का फ़ोटो बनाया गया है और इधर जो लड़का और लड़की का ना नाम भी लिखा गया है। तो आप लोग यहाँ देख सकते हो जो बकरी सब हैं उनको भी बाहर रखा गया है। और दाई जो है कुछ चावल सब निकाल रहे हैं कि बकरी सबको दे रहे हो कि
हाँ।
अपने लिए? अच्छा, अपने खाने के लिए ले रहे हैं। वो अपना घर साइड इधर देखो, ये सब दोस्तों पूरा जो घर है कितना मस्त लग रहा है ना, इतना क्लीन क्लीन मतलब रखे हुए हैं। और क्या ही बताओ भाई, मतलब मज़ा आ रहा है मेरे को ना घूम के इस तरह से। अब जो है कुछ लोग मतलब एडवांस हो चुके हैं तो जो कि काली मिट्टी है उसको पूरा ना लिप के नीला वाला भी मतलब कलर यूज़ करते हैं। और चलो अब आगे बढ़ते हैं। पूरा बकरी सबको बाहर आराम से बांधे हुए हैं क्योंकि यहाँ गाड़ी घोड़ा होते आते नहीं हैं, शांत इलाका होता है। और ये कुछ घर है। चलिए तो भैया थोड़ा सा आगे घुमा दीजिएगा
चलिए आइए आइए आइए।
इस तरह से। दादा ये क्या चीज़ है? ये वाला, ये वाला क्या चीज़ है? ये पूरा क्या बोलना चाहिए पूरा है?
बेंद बोलते हैं, बेंद मेड़ी, मतलब कि इसमें धन रखे जाते हैं, उसको मेड़ते हैं।
अच्छा अच्छा अच्छा, जो धान वान रखते हैं वाला है ना। अच्छा दोस्तों इसको पूरा गोल टाइप से मस्त जैसे बोरा होता है ना प्लास्टिक का, उस टाइप से ऐसे गोल गोल लपेट के इसमें धान सबको रखा जाता है।
हाँ, उसको मेड़
और इधर दोस्तों वही है, बैल हो गया, बकरी हो गया, ये सब बांधा जाता है।
हाँ, बकरी बांधा जाता है।
अरे भैया ये क्या है, इतना बड़ा बड़ा दिख रहा है ये वाला?
कौन? इसमें मछली फंसाते हैं।
अच्छा मछली फंसाने वाला है ये तो, इतना बड़ा बड़ा है इधर।
हाँ हाँ
अरे बाप रे, देख रहे हो एक दो तीन, और इतने बड़े बड़े हैं।
और है। हाँ
और ये देख सकते हो इसके मुंह थोड़ा इस तरह से होते हैं दोस्तों, काफी बड़े साइज के हैं। अच्छा और भी है ऐसे ही बड़े बड़े। अच्छा हाँ हाँ, तो चलिए दोस्तों अभी अंदर की ओर चल रहे हैं।
जाली भी है।
ये कुछ घर है और चलो अभी दीदी से मिलते हैं। और दीदी क्या सब्जी सब काट रही हैं?
सब्जी काट रही मेरा बहू है।
अच्छा क्या भिंडी सब्जी है? अच्छा आपकी बहू है?
हम्म बेटा का।
हाँ हाँ अच्छा।
हम्म
और ये क्या है ये वाला?
क्या चीज?
ये वाला
उसको बोलते हैं बैठने के लिए पीढ़ा,
पीढ़ा। अच्छा अच्छा, बैठने के लिए है।
बैठने के लिए पीढ़ा।
दिखाइए मतलब किस तरह से, मतलब ये पुआल का ही तो पूरा पैरा का ही तो बना होता है ना।
हाँ
अच्छा
ये सब है।
हाँ हाँ, अरे वाह काफ़ी सारा बना है, है ना।
हम्म
दिखाना नहीं, बड़ी थोड़ा बैठ जाते इसके ऊपर।
अरे वाह क्या बात है।
जाएगा। <laughs> दिख रहा है यार इतना इतना सुंदर दिख रही है।
तो देखिए दोस्तों मस्त आराम से मस्त बैठी हुई, मतलब इसका पीढ़ा का मतलब इस तरह से यूज करते हैं इसको।
हाँ हाँ हाँ, टमाटर मम्मी ला रही है।
और अच्छा मम्मी टमाटर मतलब भिंडी में डालने के लिए ना।
हाँ
अच्छा, और आप लोग शायद टमाटर खेती भी बहुत ज़्यादा होता है ना, आप लोग कमाते हैं?
हाँ कमाते हैं।
अच्छा, कुछ बोले इनको ना, तो कुड़ुक भाषा में क्या बोले?
हम्म, नहीं उठी है।
नहीं उठी है गुड़िया बहुत।
अच्छा, उसको क्या बोले, मतलब कुड़ुक में कैसे बोले?
और जो आ
अर्गी चोआ।
नोड़ा मुझे जल्दी हो आली। अच्छा
वो क्या बोल रही कि मतलब क्या बोले अभी?
धो मांज के ले जरा हूँ।
अच्छा, जो बर्तन है वो सबको धो मांज के ले रहा है बोल के।
हाँ
अच्छा, उसको क्या बोले?
नोड़ाल दिन मुझल दिन कहा हो आलग दिन नोड़ा मांजा मांज मांज मांजाई।
अच्छा, नोडाल दिन। अच्छा अच्छा अच्छा, हाँ हाँ,
हाँ हाँ
अच्छा।
हाँ।
अब उसको मतलब पानी पीने के लिए ले रहे हैं बोलेंगे, उसको क्या बोलेंगे कुड़ुक में?
अम्मो ना गे हो आदि अम्मो ना हो आदि
अम्मोना
हाँ?
अम्मो ना हो आदि ओना आदि
अच्छा, अम्मू ओना होआ दिन,
ओना गे
हाँ
ओना मतलब पानी पीना ना।
हो आल हाँ पानी पीने।
हाँ पानी पीने ले ले रही है वो।
अच्छा, हाँ हाँ, अच्छा अच्छा। तो मस्त, मतलब जो कुड़ुक लैंग्वेज होता है दोस्तों, मस्त, मतलब क्या बोलना चाहिए, बहुत अच्छा होता है। मतलब इन लोग जो बात करते हैं काफ़ी मज़ा आता है सुनने में।
हम्म।
ये देखिए दोस्तों, ये यहाँ ना मैं तो प्याज देख के पागल हुए जा रहा हूँ। अरे बाप रे, इतना ज़्यादा कमाए हो दादा।
धान भी धर दी देखो कितनी।
अच्छा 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 अच्छा। अरे दोस्तों देखो, ये ना जो मैं अभी दिखा रहा था आप लोग को, जो पुआल से बना होता है वो है ये।
हाँ
तो ये देख सकते हो आप लोग, ये इसमें पूरा धान भी रखा हुआ है।
टमाटर की
छू छू के देख लो क्या दोस्तों, ये इसमें ना पूरा धान रखा हुआ है। और ये इसको क्या बोलते हैं?
पहला
नहीं तामी
पहला तामी, पहला ना, हाँ हाँ हाँ।
हाँ इसमें किलो में तौला जाता है।
और ये कुछ धान है दोस्तों, कौन सा धान अभी है?
धान उड़ीसा वाला धान है नाम पता नहीं।
हाँ दिशा, अच्छा। तो मस्त देखिए, ये मो, मोर बोलेंगे ना इसको, मोड़ा, हाँ हाँ।
मोड़ा मोड़ा
ये हो गया, उधर एक और हो गया, मतलब अभी तो अंधेरा में तो दिखाई नहीं दे रहे हैं।
पूरी बोलते हैं पूरी शादी में होता है।
ऐसे कुछ कुछ बात करो ना आप दोनों <laughs> थोड़ा सा जैसे ही मतलब।
अरे चल हम संजीत
अच्छा अच्छा, नहीं, अच्छा मतलब अभी तो क्या बोले इनको,
अच्छा मामा उठा आपको हला अर्गा सुआ
मतलब क्या बोले उनको भी बता दीजिएगा हिंदी में थोड़ा सा।
हिंदी नहीं उठे बाबू।
हाँ अच्छा, नहीं उठा मतलब। अच्छा, आप पूछ रहे हो कि आ, संजीत जो है वो उठा कि नहीं उठा बोल के।
हाँ हाँ उठा के नहीं उठा।
अच्छा तो हम्म हम्म अच्छा, वैसे भैया आपका नाम क्या है?
हाँ पालेरा।
तो मैं आप लोग को बहुत ही खूबसूरत सा घर दिखाने वाला हूँ और ये घर ना बहुत ज़्यादा साफ़ सुथरा है, बता रहे हैं। ये जैसे देख सकते हो यहाँ का जो इस तरह से छबाई लिपाई पोताई कितना मस्त तरीका से जो मिट्टी है देखो पूरा मतलब बहुत ज़्यादा साफ़ है और इतना क्लीन देखो दोस्तों, पूरा जो प्लास्टर मारा रहता है ना पूरा ज़मीन उस तरह से दिखाई दे रहा है। और चलिए दोस्तों मैं अभी आप लोग को इधर बस थोड़ा सा दिखाने लेता हूँ। ये तो जस्ट ये बैठने के लिए है पीढ़ा, आपको जैसा आप लोगों ने देखा। और दोस्तों जो tribal क्षेत्र होते हैं ये दोस्तों आपको पता है, अगर जो जानता हो ज़रूर कमेंट करना। और जो tribal क्षेत्र होते हैं उसमें क्या होता है कि ये जो छिंद का चटाई होता है वो लगभग लगभग हर घर में पाया जाता है। देखिए दोस्तों ये इनका आंगन है और आंगन आप लोग देख सकते हो कितना साफ़ सुथरा है। आप लोग को ना tribal किचन दिखाने वाला हूँ, जो गांव का किचन क्या होता है वो किस तरह से होता है। दीदी जो अभी क्या सब्जी बना रहे दीदी? अच्छा बरबट्टी का। अंदर आ जाओ ना। आ, ये देख सकते हो दोस्तों, मैं आप लोग को इसलिए बस दिखा रहा कि जो किचन होता है उसमें ज़्यादा मसाला जो होता है ना वो सब यूज बिल्कुल नहीं करते हैं ना दीदी, एकदम नॉर्मल सा। आ, देखो तो बस ये खाना बन रहा है, ये है मतलब सब्ज़ी है। और इधर देखो तो कुछ भी नहीं। आप लोगों ने देखा कि जो घर है बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत है और क्या बोलना चाहिए, इतना क्लीन जो घर को रखे हुए है ना, साफ़ सुथरा, जैसा कि बैकग्राउंड में भी आप लोग को दिख रहा होगा कितना मस्त है। और ये बैठने के लिए बना हुआ है, और जिसको क्या बोलते हैं कुड़ुक में क्या बोलेंगे? पिंडा।
पिंडा।
हाँ, तो दोस्तों जो कुड़ुक भाषा है मतलब जो लैंग्वेज है उसमें इसको उरांव से मतलब पिंडा बोलते हैं। दोस्तों आप लोगों ने आज जो है Oraon Tribal का घर देखा, उनका किचन देखा, उनका बोली देखा, वे किस तरह से रहते हैं। और जो वहाँ शादी हो रहा था वहाँ मुझे न्योता दिया गया था, लेकिन मैं जा नहीं पाया। और उन लोग ना रात भर नाचे हैं और सुबह उठ के वहाँ बैठे हुए थे, जो बच्चे लोग बैठे थे। तो आप लोग देख सकते हो कि किस तरह से गांव में जो रस होता है बोल सकते हो, एक उसका अलग ही वाइब है। और आप लोगों को ये महान उरांव समाज कैसा लगा और जो उनका घर था ये सब, तो ज़रूर बताइएगा कमेंट बॉक्स में। और आपने अगर हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर कर दीजिएगा। मिलते जल्दी ऐसे किसी नए ब्लॉग में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, जय छत्तीसगढ़।